स्री शिवाय नमस्त अभ्यम दर्शेकों आपको हम नवरात्री में बताए गए पूजनी स्री पंडित प्रदीप जी मिस्रा द्वारा एक उपाय के बारे में बता रहे हैं जो नवरात्री के दिन पांचवे दिन करना है यदि आपके घर में किसी भी बालक बालीका का मंगल व बादा हो विवा नहीं हो पा रहा है रिष्टा अच्छा डून रहे हैं तो तुरंत मिल जाएगा आप निश्चिंत रहें यह उपाय आपको नवरात्री में पंचमी के दिन याने पांचवे दिन करना है इस उपाय को करने के लिए आपको आम के पत्ते का इस्तिमाल करना है देवी भागवत में इस पश्च रूप से लिखा गया है कि पान का और आम का जो पत्ता होता है पल्लव होता है उस पर आप यह उपाय करें आम का पत्ता ले लें उस पर आप हल्दी से एक स्वास्तिक बनाएं और एक स्वास्तिक आपको सिंदूर से यानि रोली से बनाना है और एक स्वास्तिक पर पीले हल्दी के स्वास्तिक पर लाल कुमकुम की अक्षत रखें कुछ और सिंदूर वाले स्वास्तिक पर पीले अक्षत रखें और उस वर्या कन्या के हतेली पर रख करके आप माता रानी का नाम ले करके पंचमी के ये दिन यहाँ उपाय करें नीम के व्रक्ष के नीचे यहाँ पत्ता रख करके आना है और अपनी विवाह संबंदी जो भी बाधा आ रही है वह बोलनी है और यहाँ मनवकामना करनी है कि हमारा विवाह शीगर हो जाए बस इतना सा उपाय करके आएं सिर्फ पंजमी के दिनियां उपाय करना है समय कोई भी रखे किसी भी समय जा करके आप यह उपाय करकर आएं मातारानी से प्रात्ना करें आपका विवाह शीगर हो जाएगा विवाह में आ रही बाधाएं दूर हो जाएंगी और यहाँ उपाय सिर्फ आपको एक ही बार करना है एक ही नवरात्री में पंचमी के दिन करना है किसी भी पन्या का विवाह शीग्र से शीग्र हो जाएगा यह उपा जल्द कीजिए और भी कहें उपाएं हैं जो पूजिनिसी पंडित प्रदीप जी मिस्रा तोरा बताएगा हैं हमारे चैनल पर आप जरूर देखिएगा आपके लिए कारगर सिद्ध होंगे आपकी हर परेशानिय का समाधान मिलेगा मिलते हैं अगले वीडियो में हमाई चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अधिक से अधिक लोगों तक भी पहुचाईएगा ताकि उन्हें भी इन बातों की जानकरी प्राप्त हो मिलते हैं श्री शिवाय नमस्तु भ्याम